So one month हो चुके हैं, इस sketch को ड्रॉ करते हुए और आज जाकर यह sketch complete हो चुका है इस drawing को ड्रॉ करते समय मैंने बहुत साही चीज सीखिए उन में से एक सबसे ज़रूरी चीज है patience बहुत जरूरी है जाहे वो drawing का field हो या फिर और किसी का field, patience हर field में ही काम आता है जैसा कि मैंने भी बताई ज़्राइंग को डॉकरते समय मैंने बहुत साइचीज सीखी है और उन में से यह चीज़ है कि अपनी गलती और उसको सुधार। यह नहीं की गलती है तो उनको छुपा दो जैसे क्या होगा पर ड्रॉइंग में अगर आप अपनी धुड़ेंगे उस अब बात करते हैं इस ड्राइंग की अब मैंने इस ड्राइंग को सेलेक्ट तो कर लिया था इस पिचर को लेकिन सबसे जरूरी बात आती है बनाना मैंने इसको बनाना शुरू किया शुरू में तो डिफिकर्ट लग रहा था और बहुत ज्यादा डिफिकर्ट था मतलब उतना इस ड्राइंग को बनाते हुए लगबग एक हपता हो गए थे और मुझे यहां लग रहा था मैं जो ट्राइंग को छोड़ दूँ क्योंकि यह बहुत बड़ी है और बहुत ज्यादा डीटेल है और मेरे चैनल बहुत दिन से अपलोड भी नहीं हुआ था और मेरी चैनल की ग् प्लीट तो कर रहा था लेकिन मुझे खुद में कॉश्चन उटने लगा क्या मैं से स्केच को कंप्लीट कर पाऊंगा कि नहीं क्या मैंने यह गलक सेलेट कर दिया लेकिन फिर भी मैंने गिवप नहीं किया और आगे इसको कंटीनियू रखा अज़िए मैं आपको बताता कि मैं इसी को ट्रॉ करूंगा एक दिन मैं इसी बैठा था अपने यूटूब के कंटेंट के बारे में सोज रहा था और इंस्टाग्राम भी स्क्रोल कर रहा था और मुझे बीच में याली इमेज दिखी और मुझे काफी अच्छी लगी मैंने इसको एक बड़े से शीट मे इमेजिन किया पैंसल से और मुझे ये काफी अच्छा लगा तो मैंने इसको ड्रॉ करना चालू कर दिया वाकी तो वैसे तो मैं सोचता हूं कि मैं इसको ड्रॉ करूंगा लेकिन मैंने इसको कंटीनू कर दिया और एक बात और अगर आपको ये स्केच थर्टी डे वर्थ इट लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना यार और अगर आप चाहते हैं मैं ऐसे स्केच और बनाओं तो मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताईएगा और जो कुछ खराप लगा वो भी बताईएगा और जो नहीं चाहते हैं वो भी बताईएगेगा सब कुछ बताईएगेगा झालओान हैं तो मुझे कर दो ले बताईएगेगा साथ मुझे वो भी बताईएगेगा मैं सब्सक्राइगेगा कि रचताईएगेंएगे पन्याओ बताः अच्खएभ और यगा कि अवाूर प्योंड़ियों भी तो प्या प्यों झाल झाल